तो हेलो एवरीवन, आपका एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों हो जाओ तैयार कि भाई जो भी sunny deol साहब का फैंस है भाई उसके लिए बहुत ही बहुत ही दोस्तों बहुत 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 ही बड़ी खुशखबरी लेके आया हूं। दोस्तों अभी तक ये न्यूज़ दोस्तों आपको पता भी नहीं चली होगी और ना ही किसी ने अभी तक दोस्तों बताई होगी, क्योंकि ये न्यूज़ दोस्तों अभी अभी की है और यह बिल्कुल दोस्तों लेटेस्ट न्यूज़ है कि जो आपने थंबनेल में देख लिया है भाई वो सच है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा कि भाई gadar 2 की सक्सेस के बाद में sunny deol को दोस्तों धड़ाधड़ मूवियाँ मिल रही हैं एंड वो धड़ाधड़ दोस्तों साइन पे साइन साइन पे साइन किए जा रहे हैं। और तो और भाई उनको जो है खाने पीने सोने लेटने का घूमने का भी टाइम नहीं मिल रहा है, क्योंकि वो अपनी मूवीज़ को साइन करने में दोस्तों लगे हुए हैं। बतौर शर्त यह है कि भाई अपनी फैमिली तक को टाइम नहीं दे पा रहे हैं, क्योंकि भाई अभी अभी उनकी एक इतनी बड़ी मूवी दोस्तों सुपर हिट गई है, ब्लॉकबस्टर गई है। तो अब दोस्तों अब इस टाइम पे उनके लिए सबसे बेस्ट यही होगा कि वो अपने काम पे दोबारा से लौटें और वो सिर्फ और सिर्फ अब अपनी सिर्फ अच्छी अच्छी मूवीज़ को चुने। तो दोस्तों sunny deol इस टाइम पे यही कर रहे हैं। तो दोस्तों बात क्या निकल के आई है, बात इतने बढ़िया है और उतनी दोस्तों खुशी की है कि भाई आप जो है ना झूमने वाले हो, झूमने। और अगर भाई देखो मज़ा ना आए ना इस वीडियो में, भाई मज़ा ना आए तो, तो गाली बक के जाना वीडियो में कि भाई इसमें मज़ा नहीं आया। अब देखो सबसे पहले मैं आपको बात बताऊं कि gadar 2 की सक्सेस के बाद में हमारे को अचानक न्यूज़ मिलती है lahore 1947 की, जो कि आपको पता होगा सन-, आम-, आमिर खान के प्रोडक्शन में बन रही है, rajkumar santoshi उसको जो है डायरेक्ट कर रहा है। फिर उसके बाद में एक रामायणा का ही दोस्तों न्यूज़ आती है कि भाई वो उसमें जो है हनुमान का रोल प्ले कर रहे हैं। फिर उसके बाद में दोस्तों border 2, यानी कि border 2 तो खैर पहले से आ गई थी, लेकिन उसकी अपडेट्स दोस्तों धीरे धीरे आई आयुष्मान खुराना की, मतलब ये सब चर्चा में चल रहा था। अब दोस्तों एक और निकल के आई है भाई, वो ये है कि पुष्पा के दोस्तों जो मेकर्स हैं, पुष्पा के मेकर्स ने यानी कि मैत्री मूवी मेकर्स, पुष्पा के जो मेकर्स हैं, मतलब पुष्पा मूवी को जो, अ, प्रोडक्शन हाउस है वो मैत्री मूवी मेकर्स है। अब दोस्तों gadar 2 की सक्सेस के बाद में मैत्री मूवी मेकर्स का दोस्तों दिमाग गया sunny deol साहब की तरफ। अब उन्होंने ये देखा कि यार gadar 2 sunny deol साहब की क्या ज़बरदस्त गई है, मतलब उन्होंने ये भी देखा कि sunny deol साहब की क्या दोस्तों स्टार, अ, डम है और क्या उनके पीछे ऑडियंस पागल है, और अगर दोस्तों इनकी अगर, अ, साथ में एक मूवी हम लोग करें तो क्या मूवी का दोस्तों हाल होने वाला है, मतलब बॉक्स ऑफिस कलेक्शन फाड़ देगी अगर हमने एक मूवी इनके साथ कर ली। तो दोस्तों एक तो ये होता है कि चलो एक मूवी उनके साथ कर ली, चलो ठीक है फाड़ दिया, लेकिन दोस्तों वो sunny deol को जिस तरीके में और जिस लेवल में और जिस तरीके के कंटेंट में पब्लिक देखना चाहती है वो तो भाई देशभक्ति मूवी है। अब दोस्तों बात यह निकल के आती है कि मैत्री मूवी मेकर्स sunny deol के साथ में भाई एक देशभक्ति मूवी करने वाले हैं और ये मूवी पैन इंडिया लेवल पे होगी। भाई ये देखो कि gadar 2 पैन इंडिया नहीं थी, पैन इंडिया नहीं थी और इतने बड़े लेवल पे भी नहीं थी। भाई मैत्री मूवी मेकर्स कितना बड़ा प्रोडक्शन हाउस है, वो sunny deol पे अब पैसा लगाएंगे और पैन इंडिया लेवल पे रिलीज़ करेंगे, ओवरसीज़ में रिलीज़ करेंगे उतने ही बड़े लेवल पे जितने बड़े लेवल पे उनकी और मूवीज़ रिलीज़ होती हैं। तो अब आप ये देखो कि sunny deol की ये जो मूवी अब बनेगी दोस्तों, ये कहाँ जाने वाली है। भाई मैं तो सोच के मैं बिल्कुल शॉक हो गया जब मैंने ये न्यूज़ देखी। भाई साहब फाड़ देगी, हज़ार पंद्रह सौ दो हज़ार करोड़ दोस्तों आराम से कर लेगी। और भाई मैत्री मूवी मेकर्स क्या मूवी बनाते हैं, आप देखो पुष्पा 2 और कितनी मूवीज़ दोस्तों उन्होंने बना रखी हैं। आप ज़रा सा सोच के देखो कि अगर sunny deol साहब इनके साथ में काम कर लेते तो भाई क्या होने वाला है। अब मैं बताता हूं दोस्तों मैत्री मूवी मेकर्स पे जो पहले दिमाग में बात आई वो कैसे आई। जब इन्होंने देखा कि gadar 2 sunny deol साहब की इतनी सक्सेस होने वाली है, तो हर कोई देखो इंडस्ट्री में क्या हर लेवल पे कमाना चाहता है, पैसा कमाना चाहता है किसी ना किसी के थ्रू। अब sunny deol साहब की जो मूवी हिट हुई है तो भाई sunny deol साहब को भी लगा होगा यार मैं भी देखो कमाऊं, अब अब मैं भी पैसा वैसा कमाऊं। तो अब दोस्तों बात ये निकल के आई कि मैत्री मूवी मेकर्स ने जब देखा कि sunny deol की इतनी लंबी चौड़ी फ़ैन फॉलोइंग है, ये तो हमें पता ही नहीं था और ये कहाँ छुपे बैठे थे और ये अब निकल के आए हैं, अगर ये पहले आ जाते तो I think so हम काफ़ी सारी मूवीज़ कर लेते, लेकिन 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 देर आए दुरुस्त आए। तो भाई साहब मैत्री मूवी मेकर्स ने sunny deol को गले लगाया और एक मूवी साइन कर ली। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ, और एक मूवी साइन कर ली। और भाई वो एक साउथ इंडियन मूवी है, पैन इंडिया लेवल की मूवी है, और तो और भाई हिंदुस्तान जिंदाबाद, यानी कि देशभक्ति मूवी दोस्तों वो है। ओ भाई साहब मतलब दोस्तों, और ये बात भी देखो आप, मैत्री मूवी मेकर्स इतने बड़े प्रोडक्शन हाउस ने खुद sunny deol साहब को अप्रोच किया है कि आप हमारे साथ एक मूवी कर लो। और इस टाइम पे sunny deol को भाई काम की ज़रूरत है, क्योंकि अभी इनका वो टाइम चल रहा है कि अब इनको मूवी लपकनी पड़ेगी, मूवी पकड़नी पड़ेगी, जब ही इनका एक दोस्तों एक, एक जो पुल होता है वो तैयार हो जाएगा। अभी तो देखो थोड़ा सा इतना हो चुका है कि gadar 2 ने एक दोस्तों इनको जो है दिखा दिया है कि अब sunny deol साहब को करना क्या है। अब अगर वो उसी तरीके से चलते जाएंगे ना तो भाई मैं बताता हूँ उनकी ये मूवी 2000 करोड़ आराम से कर लेगी। भाई 1000 करोड़ तो भाई इंडिया से, इंडिया से 800-900 करोड़ तो आराम से कर लेगी। और अभी तो देखो lahore 1947 है, border 2 है, भाई ये मूवीज ऐसी हैं ऐतिहासिक, ऐतिहासिक मूवी, ऐतिहासिक दोस्तों कलेक्शन जाने वाला। लिटरली दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ भाई sunny deol की ये मूवी जो अब आ रही है, और sunny deol का दोस्तों अब क्या स्टारडम है भाई, मुझे आप लोगों को बताने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप लोग मुझसे ज़्यादा जानते हो। भाई मज़ा आने वाला है क्योंकि साउथ इंडिया की दोस्तों पैन इंडिया लेवल पे जो ये मूवी रिलीज हो रही है भाई ओवरसीज़ में था, और इसी मूवी से दोस्तों, और देखो मैत्री मूवी मेकर्स वाले भाई ओवरसीज़ में भी धमाका करते हैं मूवीज़ का, वहाँ पे जाके वो प्रमोशन करते हैं। गदर 2 का दोस्तों इतना लंबा चौड़ा देखो प्रमोशन नहीं हो पाया। इन लोगों ने खुद बताया कि हम लोगों के पास इतना पैसा नहीं था, यानी कि अनिल शर्मा के पास इतना बजट नहीं था। फिर भी दोस्तों उन्होंने जितना भी बजट था सब कुछ लगाया। और देखो वो कहते हैं ना कि जब दिल साफ़ हो और नीयत सच्ची हो तो आदमी जो है निकल ही जाता, बस थोड़ी सी मेहनत की ज़रूरत है, बस थोड़ा सा लगन चाहिए। तो दोस्तों ये वही चीज़ मुझे दिख रही है sunny deol साहब ने और भाई अनिल शर्मा साहब ने भी मेहनत की उस मूवी में, और देखो मूवी को वो कहाँ तक ले गए। हालांकि सोचा नहीं होगा उन्होंने, जब बना रहे होंगे उन्होंने सोचा नहीं होगा, उन्होंने सिर्फ बना डाली। बाकी यह है कि भाई पब्लिक ने भी नहीं सोचा होगा। आप मेरी आप मेरी वीडियो देख रहे हैं दोस्तों, ये बात आपने भी नहीं सोची होगी कि गदर 2 इतनी बड़ी सक्सेस, इतनी बड़ी दोस्तों सक्सेस हो जाएगी, लेकिन भाई ऊपर वाला साथ था। तो अब दोस्तों देखिए जैसे जैसे अब sunny deol के लिए रास्ते खुलते जा रहे हैं, तो भाई अब मुझे लग रहा है कि sunny deol भी अब उन स्टार की दोस्तों रैंकिंग में आने वाले हैं जो अभी टॉप 10 में आती है। दोस्तों टॉप 10 में अब sunny deol आ चुके हैं, टॉप इंडिया में, पूरे इंडिया में टॉप 10 में आ चुके हैं sunny deol। अब दोस्तों देखना यह है कि आगे की जो मूवीज़ हैं भाई वो जो है चुन चुन के और अच्छे से बस दिमाग लगा के अगर वो चुनेंगे तो भाई मैं बताता हूँ भाई वो क्या मतलब क्या निकल जाएंगे। गदर 2 भाई मैं क्या बोलूँ भाई, मतलब हिला के रख दिया था, हिला के। सबसे स्पीड वाली जो मूवी इस साल की गदर 2 है I think, अगर मैं गलत नहीं कह रहा हूं तो आप मुझे नीचे कमेंट में बता देना। भाई इस मूवी का नाम अभी दोस्तों रिवील नहीं हुआ है, बाकी यह है कि फुल कंफर्म हो चुकी है, मैत्री मूवी मेकर्स ने खुद कंफर्म कर दिया। अब देखो साउथ इंडियन मूवी है, सभी अब, अब सिर्फ इसमें sunny deol ही नहीं होंगे भाई, मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ ना कुछ ऐसा करेंगे मैत्री मूवी के मेकर्स वाले, कुछ ना कुछ भाई साउथ के भी दोस्तों कोई बड़े बड़े स्टार्स शायद I think so maybe maybe शायद रखें, क्योंकि ऐसा होगा कि बॉलीवुड से चलो hindi की ऑडियंस तो sunny deol को देख के आएगी, लेकिन अगर साउथ की ऑडियंस भी आए तो ये लोगों को साउथ का कुछ ना कुछ बड़ा एक्टर दोस्तों उस मूवी में रखना पड़ेगा। और दोस्तों इस बात की चर्चा अगले साल होगी और इसकी दोस्तों स्क्रिप्ट पे अब काम चल रहा है। I think so भाई या तो नेक्स्ट ईयर या नेक्स्ट टू नेक्स्ट ईयर, या तो 2025 या 2024। अब देखने को कहा जाए भाई नेक्स्ट ईयर sunny deol साहब की भाई दो मूवीज़ मुझे आती हुई दिख रही हैं, एक lahore 1947 और एक रामायण। अब देखो lahore 1947 में तो वो मेन किरदार में, और रामायण में यह है कि भाई उनके ज़्यादा जो है अभी मतलब वो तो पार्ट बाय पार्ट में आएगी। अभी क्या है ज़्यादातर उनका काम नहीं होगा, जैसे जैसे काम होगा उनको जो है दोस्तों करना है फिर वापस आ जाना है, तो अभी मेन लीड में नहीं होंगे। मेन लीड में उसमें रणबीर कपूर है, लेकिन हनुमान जी का रोल जब जब होगा उनको तो जाना पड़ेगा, वो पार्ट बाय पार्ट में है। अभी 2-3 पार्ट आएंगे तो उसके आगे से आगे वो तो उसके पार्ट चलेंगे। ये दोस्तों ये तो उनके पास मूवी सेट है। लेकिन अभी lahore 1947 एंड border 2 फिर ये मैत्री मूवी मेकर्स वाली। भाई मैं तो ये मानता हूँ कि मैत्री मूवी मेकर्स ने खुद अप्रोच करा यार। ये देखो आज तक उन्होंने भाई, मुझे ऐसा लग रहा भाई मेरी नज़र में ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है, सलमान खान या आमिर खान तक को उन्होंने दोस्तों अभी तक जो है अप्रोच नहीं करा sunny deol, और एक मूवी लाते हैं धमाका कर देते हैं। तो दोस्तों मैं तो बड़ा खुश हूँ भाई ये न्यूज़ सुन के। आपको कैसा लगा भाई नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। एक आदमी का एक कमेंट भाई ज़रूर आना चाहिए भाई, दिल से मुझे खुशी हो रही है। आपको अगर दिल से खुशी हो रही है तो नीचे कमेंट ज़रूर करना, वरना मैं समझूंगा कि भाई आपको जो है मज़ा नहीं आया। तो फिलहाल दोस्तों मिलता हूँ अगली वीडियो में। And and thanks for watching.